किसी ने बड़े कमाल की बात कही है कि कोहरे से हमें एक चीज़ तो सीखने को मिलती है कि दुनिया में जब भी आपको दूर दूर तक दिखना बंद हो जाए तो आप एक एक कदम बढ़ाते चलिए, रास्ते खुद ब खुद खुलते जाएँगे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ दीपक कुमार, आपका स्वागत करता हूँ अपने आरजीएम यूट्यूब क्लासेज में। दोस्तों आज का वीडियो है General Awareness का है, जिसका पार्ट नंबर फाइव है। दोस्तों यह आपके सभी प्रतियोगी परीक्षाएँ जैसे SSC, CGL, group D, railway तथा अन्य कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो चलिए दोस्तों आज का हम लोग क्वेश्चन शुरू करते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, दूसरी पंचवर्षीय योजना किस में किसको प्राथमिकता दी गई थी? तो बताइए दोस्तों, जो दूसरी पंचवर्षीय योजना थी उसमें किसको प्राथमिकता दी गई थी? तो हमारा ऑप्शन ए है दोस्तों कृषि, ऑप्शन बी है सेवाएं, ऑप्शन सी है भारी उद्योग और ऑप्शन डी है विदेशी व्यापार। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा भारी उद्योग, यानी दूसरी पंचवर्षीय योजना में भारी उद्योग की अधिकतर अधिकतम प्राथमिकता दी गई थी। दोस्तों यदि हम इसके बारे में और कुछ जानें तो दोस्तों दूसरी पंचवर्षीय योजना 1956 से लेके यानी 1956 से इकसठ तक चला था, 1961 तक चला था चला था। दोस्तों इसके बारे में यदि हम कुल आवंटित राशि की बात करें तो इसके लिए कुछ कुल आवंटित राशि थी जो वो अड़तालीस सौ करोड़ रुपए इसमें रखी गई थी, आवंटित की गई थी। तो चलिए दोस्तों हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, राज्य के लिए एक निर्वाचन याचिका का निर्णय करने का अधिकार किसको है? तो बताइए दोस्तों, किसी भी राज्य के लिए जो निर्वाचन याचिका होता है उसका निर्णय करने का अधिकार किसके पास है? हमारा ऑप्शन ए है सांसद, संसद, बी है उच्चतम न्यायालय, ऑप्शन सी है उच्च न्यायालय और ऑप्शन डी है दोस्तों चुनाव आयोग। तो बताइए दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो दोस्तों इसका सही आंसर हमारा ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी राज्य के लिए निर्वाचन याचिका का निर्णय करने का अधिकार जो है उच्च न्यायालय के पास है। दोस्तों यदि इसके बारे में हम कुछ बात करें तो दोस्तों जो भारतीय संविधान में जनप्रतिनिधि अधिनियम है जो उन्नीस सौ इक्यावन के तहत उसका धारा 80 ए तथा अनुच्छेद जो था तीन सौ उनतीस बी के अंतर्गत यह प्रावधान किया गया है दोस्तों कि चुनाव याचिका सीधे उच्च न्यायालय में प्रस्तुत की जाएगी। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। चलिए दोस्तों हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, संघ सूची में कितने मंदे मद्दे हैं? तो बताइए दोस्तों जो संघ सूची है जो भारत की उसमें कितने मद्दे हैं? हमारा ऑप्शन ए है दोस्तों बावन, ऑप्शन बी है छियासठ, ऑप्शन सी है संतानवे और ऑप्शन डी है निन्यानवे। तो बताइए दोस्तों, जो संघ सूची में है, सूची है उसमें कितने मद हैं? तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा संतानवे, यानी हमारा ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। दोस्तों संघ सूची जो इसका जो सूची फर्स्ट है उसमें सौ विषय शामिल है। यद्यपि अंतिम विषय की बात करें दोस्तों तो उसमें संतानवे विषय ही है। दोस्तों भाग ग्यारह में यह सूची दी गई है जिस पर कानून बनाने का अधिकार भी केंद्र सरकार के पास है। तो चलिए दोस्तों हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, संसद के दो सत्रों के बीच अधिकतम कितना अंतराल दिया जा सकता है? तो बताइए दोस्तों, जो संसद का जो सत्र चलता है उसमें दो सत्रों के बीच अधिकतम कितना अंतराल दिया जा सकता है? हमारा ऑप्शन ए है दोस्तों एक महीना, ऑप्शन बी है तीन महीना, ऑप्शन सी है छः महीना और ऑप्शन डी है दोस्तों बारह महीना। तो बताइए दोस्तों, संसद के दो सत्रों के बीच अधिकतम कितना अंतराल होता है? तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा छः महीना, यानी हमारा ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों दोस्तों हम यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए तथा सब्सक्राइब करना ना भूलिए। दोस्तों आप लोग का सपोर्ट ही मेरी हौसला बढ़ाता है। तो चलिए दोस्तों हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, संविधान में मूल कर्तव्य कब शामिल किया गया था? तो बताइए दोस्तों, हमारा जो संविधान का मूल कर्तव्य है वो कब शामिल किया गया था हमारे भारतीय संविधान में? तो बताइए दोस्तों, हमारा ऑप्शन ए है 1975, ऑप्शन बी है 1976, ऑप्शन सी है 1977 और ऑप्शन डी है उन्नीस सौ उनासी। तो बताइए दोस्तों, इसका सही आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका सही आंसर हमारा हो जाएगा 1976 ईस्वी में संविधान का मूल कर्तव्य हमारे भारतीय संविधान में शामिल किया गया था। दोस्तों यदि हम मूल कर्तव्य की बात करें तो बताइए दोस्तों, हमारे संविधान में कितने मूल कर्तव्य हैं? तो दोस्तों हमारे संविधान में कुल 10 मूल कर्तव्य है, जो इक्यावन ए में 10 मूल कर्तव्य जोड़े गए हैं। दोस्तों यदि हम यह बात करें तो भारतीय संविधान के बयालीसवें संशोधन कर कर यानी 1976 ईस्वी में मूल कर्तव्य को जोड़ा गया था। दोस्तों मूल कर्तव्य जो है वह सोवियत संघ यानी रूस से हमारे रूस के संविधान से ली गई है। तो चलिए दोस्तों हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, देश में छोटे किसानों को परिभाषित किया गया है, मतलब देश में किस किसान को छोटा माना गया है? तो देखिए ऑप्शन किस टाइप से है दोस्तों, देखिए यानी हमारा ऑप्शन ए है एक हेक्टेयर से कम, यानी जिसके पास एक हेक्टेयर से कम जमीन है। बी जिसके पास एक हेक्टेयर से दो हेक्टेयर के बीच में है। सी जिसके पास दो से तीन हेक्टेयर है, और डी तीन से चार हेक्टेयर है। तो बताइए दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो दोस्तों इसका सही आंसर हमारा हो जाएगा यानी ऑप्शन नंबर बी, एक हेक्टेयर से दो हेक्टेयर जिन किसानों के पास है, है ज़मीन है, मतलब उससे अधिक नहीं है, उन्हें छोटे किसानों की श्रेणी में रखा गया है। तो चलिए दोस्तों हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत में राष्ट्रीयकृत बैंकों की संख्या कितनी है? तो बताइए दोस्तों भारत में जो है राष्ट्रीयकृत जो बैंक है उसकी संख्या कितनी है? तो हमारा ऑप्शन ए है दोस्तों चौदह, ऑप्शन बी है इक्कीस, और ऑप्शन सी है बीस, और ऑप्शन डी है दोस्तों बाईस। तो बताइए दोस्तों इसका सही आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा भारत में कुल मिलाकर राष्ट्रीयकृत बैंकों की संख्या बीस है। दोस्तों यदि इसके बारे में थोड़ा सा और विस्तार से हम जानना चाहें तो सर्वप्रथम दोस्तों तो इसका 19 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी को 14 वाणिज्यिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था। उसके बाद शुरुआती समय में 14 किया गया दोस्तों, लेकिन बाद में फिर यानी 1980 ईस्वी को भारत सरकार ने पुनः छः बैंकों को बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया था। यानी इस तरीका से कुल मिलाकर 20 बैंकों राष्ट्रीयकृत बैंक हैं। तो चलिए दोस्तों हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अठारह सौ चौवन से जो अठारह सौ छप्पन ईस्वी में जो क्रीमियन युद्ध हुआ था वह किनके किनके बीच लड़ा गया था? तो बताइए दोस्तों यह युद्ध किनके किनके बीच लड़ा गया था? हमारा ऑप्शन ए है रूस और तुर्की, ऑप्शन बी है यूएसए और इंग्लैंड, ऑप्शन सी है रूस और जापान, और ऑप्शन डी है इंग्लैंड और फ्रांस। तो बताइए दोस्तों यह जो क्रीमियम युद्ध क्रीमियन युद्ध था जो उन्नीस सौ अठारह सौ चौवन से अठारह सौ छप्पन के बीच में लड़ा गया था वह किनके किनके बीच लड़ा गया था, यानी किन दो देशों के बीच लड़ा गया था? तो दोस्तों हम इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए यानी रूस और तुर्की। दोस्तों यदि हम क्रीमियन युद्ध की बात करें तो इसमें बहुत सारे देशों ने भाग लिया था, जैसे जैसे लिया था रूस, फ्रांस, ब्रिटेन, ऑटोमन तुर्की इत्यादि बहुत सारे देश और लिए थे जो होता है इस युद्ध में भाग लिए थे। दोस्तों यह युद्ध क्रीमियन प्रायद्वीप पर लड़ा गया था, इसीलिए इसे क्रीमियन युद्ध के नाम से भी जाना जाता है। तो चलिए दोस्तों हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, लास्ट सपर एक प्रसिद्ध रिनेंस रिनेसेंस रिनेसेंस चित्रकारी किसकी श्रेष्ठ कृति थी? तो बताइए दोस्तों, यह किसकी श्रेष्ठ कृति थी? हमारा ऑप्शन ए है माइकल एंजिलो, ऑप्शन बी है टिडियान, ऑप्शन सी है Leonardo da Vinci, option D है राफेल। तो बताइए दोस्तों, यह चित्रकारी जो है किसकी थी? तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी, यानी लास्ट सपर एक प्रसिद्ध जो श्रेष्ठ कृति थी वह लियोनार्डो दा विंची का थी। दोस्तों यह एक प्रकार का दीवार पर बनाया हुआ चित्र था जिसमें ईसा मसीह जो होते हैं अंतिम बार अपने प्रिय जो होते हैं शिष्य के साथ भोजन करते हुए दिखाया गया था। तो चलिए दोस्तों हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, स्वयं अपने से बात करने वालों को क्या कहते हैं? तो बताइए दोस्तों, जो अपने से खुद ब खुद बात करते हैं उसे क्या कहते हैं? हमारा ऑप्शन ए हो जाएगा आराम की नौकरी, ऑप्शन बी होगा हो जाएगा स्वगतभाषी, ऑप्शन सी हो जाएगा निराशावादी और ऑप्शन डी हो जाएगा फिलिथ्रोपिस्ट। तो बताइए दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो दोस्तों इसका सही आंसर हमारा हो जाएगा स्वगतभाषी, यानी ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों हम लोग अब अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। उम्मीद करते हैं दोस्तों ये क्वेश्चन आपको समझ में आया गई होगी। दोस्तों हमारा अगला क्वेश्चन है, विभ्रंश घाटी कहाँ बनती है? तो बताइए दोस्तों, जो विभ्रंश घाटी होता है वह कहाँ बनता है? हमारा ऑप्शन ए है, है दो एंटीक्लिन चेंज के बीच, हमारा ऑप्शन बी है दो भ्रंशों के बीच, ऑप्शन सी है अभिनत द्रोणी का कटाव और ऑप्शन डी है ज्वालामुखी उद्भेदन के कारण। तो बताइए दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? दोस्तों इसका सही आंसर हमारा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यानी विभ्रंश घाटी दो भ्रंशों के बीच बनती है। दोस्तों विभ्रंश घाटी की बात करें तो यह कुछ ऐसा खास चीज़ नहीं है। दोस्तों यह एक रेखीय आकृति का निम्न भूमि है जो भौगोलिक कारणों से भ्रंश या दरार के रूप में कई परिवर पर्वत श्रेणियां के, के नीचे पाया जाता है। तो चलिए दोस्तों हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अफ्रीका में अस्वान डैम द्वारा बनाई गई झील कौन सी है? तो बताइए दोस्तों, जो अफ्रीका में जो अस्वान डैम है उसके द्वारा किस झील का निर्माण हुआ है? हमारा ऑप्शन ए है दोस्तों चाड, ऑप्शन बी है विक्टोरिया और ऑप्शन सी है नासेर। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी नासेर। दोस्तों इस झील के बारे में यदि हम कुछ विस्तार से जानें तो दोस्तों मिस्र में जो है यह उन्नीस सौ अंठावन और उन्नीस सौ के मध्य नथिल नील नदी पर अस्वान हाई डैम का निर्माण के दौरान नासेर झील का निर्माण हो, हो गया था। यानी यहाँ पे एक और क्वेश्चन हो रहा है कि दोस्तों नासेर जो झील है उसका निर्माण कब हुआ था? तो दोस्तों इसका देखिए उन्नीस सौ अंठावन और जो उन्नीस सौ इकहत्तर के बीच में जो अस्वान डैम का निर्माण हो रहा था उसी समय नासेर झील का भी निर्माण हुआ है। तो चलिए दोस्तों हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, उच्चतम न्यायालय में कितने न्यायाधीश हैं? तो बताइए दोस्तों हमारे उच्चतम न्यायालय जो है उसमें कितना न्यायाधीश है? हमारा ऑप्शन ए है दोस्तों 25, ऑप्शन बी है 26, ऑप्शन सी है 30 और ऑप्शन डी है 31। तो बताइए दोस्तों जो हमारे उच्चतम न्यायालय उसमें कितना न्यायाधीश है? तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन डी यानी 31। दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको हमारी वीडियो समझ में आ रही होगी। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, बिंदुसार के शासन के दौरान अशांति कहाँ थी? तो बताइए दोस्तों जब बिंदुसार जब शासन कर रहा था तो उसके किस प्रदेश में अशांति थी? तो दोस्तों हमारा ऑप्शन ए है उज्जैन, ऑप्शन बी है पुष्कलावती, ऑप्शन सी है तक्षशिला और ऑप्शन डी है राजगृह। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा तक्षशिला, यानी तक्षशिला में जो है बिंदुसार के शासन के दौरान काफ़ी अशांति थी। दोस्तों इसका कारण एक और माना जाता है, इसका कारण यही माना जाता है कि वहाँ का जो गवर्नर था वह बहुत अत्याचारी तथा काफ़ी असभ्य था। तो चलिए दोस्तों हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, किस नदी घाटी के चौड़ा होने का क्या कारण है? यानी किसी नदी घाटी का जो चौड़ा होता है उसका क्या कारण है, मुख्य क्या वजह है? तो दोस्तों हमारा ऑप्शन ए है संक्षारण, ऑप्शन बी है भूक्षरण, ऑप्शन सी है घर्षण और ऑप्शन डी है द्रव चालित। तो बताइए दोस्तों किसी नदी घाटी के चौड़ा होने का मुख्य कारण क्या है? तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा किसी नदी घाटी के चौड़ा होने का कारण भूक्षरण होता है। दोस्तों यदि तिरछी वेग से यदि मिट्टी अथी जल का प्रवाह हो तो मिट्टी का कटाव तलछली टाइप का हो जाता है, यानी ज़्यादा गहरा नहीं, उसका फैलाव ज़्यादा होता है उस नदी का। लेकिन यदि वेग से और थोड़ा ऊर्ध्वाधर दिशा में यदि पानी का वेग हो तो वहाँ पे वहाँ का मिट्टी कट कर बह जाता है और वह झील या तालाब धीरे धीरे गहरा होते चला जाता है। तो चलिए दोस्तों हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, राल किसका उत्पाद है? तो बताइए दोस्तों, राल किसका उत्पाद है? हमारा ऑप्शन ए है अंगूर, ऑप्शन बी है कोनिफेरिस जो एक शंकुधारी पेड़ है, ऑप्शन सी है रबर का पेड़ और ऑप्शन डी है बरगद का पेड़। तो बताइए दोस्तों, इस राल किसका उत्पाद है? तो दोस्तों राल है जो है वह कोनिफेरिस पेड़ का उत्पाद है, यानी हमारा ऑप्शन बी सही हो जाएगा। दोस्तों कोनिफेरिस जो पेड़ है वह एक शंकुधारी पेड़ है जो उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वनों में पाया जाता है। तो चलिए दोस्तों हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, बुली बुलबिल्स किसमें भाग लेता है? तो बताइए दोस्तों। दोस्तों यहाँ जो बुलबिल्स है उसके लिए मैं बता दूं कि उसका हिंदी होता है पत्रकलिका, वह किसमें भाग लेता है? तो दोस्तों हमारा ऑप्शन ए है लैंगिक जनन, ऑप्शन बी है कायिक जनन, ऑप्शन सी है खाद्य भंडारण और ऑप्शन डी है श्वसन। तो दोस्तों जो बुलबिल्स होता है वह कायिक जनन में काफ़ी सहायता करता है। तो चलिए दोस्तों हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, नारियल का पानी है, यानी क्या है दोस्तों नारियल का पानी? तो दोस्तों इसका हमारा ऑप्शन ए है तरल बीजांड का है, ऑप्शन बी है तरल मध्य फल भित्ति, ऑप्शन सी है तरल एंडोकार्प और ऑप्शन डी है विकृत तरल एंडोस्पर्म। तो दोस्तों इसका सही हो जाएगा हमारा ऑप्शन डी, यानी नारियल का पानी जो है विकृत तरल एंडोस्पर्म है। तो चलिए दोस्तों हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, मछली एक प्रथम श्रेणी का प्रोटीन है क्योंकि? तो बताइए दोस्तों मछली का प्रथम श्रेणी का प्रोटीन क्यों माना जाता है? दोस्तों यहाँ पे प्रथम श्रेणी की बात हुई तो दोस्तों जंतुओं या जीव जंतुओं से प्राप्त होने वाले उत्पाद को हम प्रथम श्रेणी उत्पाद कहते हैं। तो दोस्तों जो मछली यानी जो मांस है वो वो भी एक जीव जंतु से प्राप्त होता है। तो बताइए दोस्तों वह प्रथम श्रेणी का प्रोटीन क्यों है, आखिर उसमें क्या पाया जाता है कि उसे हम प्रथम श्रेणी का प्रोटीन मानते हैं? तो दोस्तों इसका हमारा ऑप्शन ए है आवश्यक एमिनो एसिड, बी है अनावश्यक एमिनो एसिड, सी है सभी आवश्यक वसीय एसिड और डी है कोई एमिनो एसिड नहीं। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन ए, यानी आवश्यक एमिनो एसिड के कारण मछली को जो है हम प्रथम श्रेणी का प्रोटीन मानते हैं।
दोस्तों आज का लास्ट क्वेश्चन है हमारा, जो है दूध की सघनता मापने के लिए प्रयुक्त क्या उपकरण है, यानी दूध की शुद्धता या सघनता मापने वाले यंत्र को क्या कहते हैं? तो बताइए दोस्तों क्या कहते हैं। हमारा ऑप्शन ए है ग्लाइकोमीटर, ऑप्शन बी है लैक्टोमीटर, ऑप्शन सी है कैल्सियोमीटर और ऑप्शन डी है धुरावन मापी। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा, यानी दूध की शुद्धता या दूध की सघनता मापने के लिए लैक्टोमीटर का उपयोग किया जाता है, यानी हमारा ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको आज का वीडियो समझ में आया होगा। दोस्तों यदि आपको हमारे वीडियो समझ में आता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए तथा सब्सक्राइब करना मत भूलिए दोस्तों। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही है। दोस्तों मिलते हैं हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।